इस वीडियो में हम जानेंगे बगल में छूरी मुह में राम राम का इंग्लिश मीनिंग क्या होता है? बगल में छूरी मुह में राम राम का इंग्लिश मीनिंग होता है having hatred in mind but speaking politely. इसे हम example से समझते हैं. Example A knife in the side, राम राम in the mouth. This is an idiom. उदाहरन बगल में छूरी मुह में राम राम यह एक मुहावरा है. इसी के साथ इस वीडियो में बस इतना ही. अब आप मुझे comment box में बताईए गरम होना का इंग्लिश मीनिंग क्या होता है? Thank you